हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर अंजलि। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी mukta shukti bhasma के बारे में कि ये जो mukta shukti bhasma होती है वो एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो कि हमारे पेट में गैस बनना या जिनको आफरा रहता है या जिनको खाना नहीं पचता है या जिनको भूख नहीं लगती है या भूख लगने के बाद में भी खाना खाने का मन नहीं करता है, जिनके बॉडी में बहुत ज़्यादा पित्त बढ़ा हुआ है, ऐसे पेशेंट को हम mukta shukti bhasma काम में ले सकते हैं। साथ में इसमें जो मुक्ता शुक्ति होती है वो समुद्र के जो सीप होते हैं मोती वाले, उनका शुद्ध करके बनाया जाता है, जिसके कारण इसमें कैल्शियम भरपूर मात्रा के अंदर होता है। तो हमारे जिनकी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई है या जिनके कैल्शियम की कमी हो गई है, उन पेशेंट को अगर हम mukta shukti bhasma देते हैं तो ये कैल्शियम की जो डेफिशिएंसी है उसको पूरा करती है। साथ में जिनको बार बार जुकाम खांसी रहता है या डस्ट से जिनको एलर्जी रहती है, ऐसे पेशेंट को हम mukta shukti bhasma शहद के साथ में देते हैं तो ये बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो सकती है। या जिनको लंबे समय तक बुखार आता है या जिनको बार बार रिपीट हो रहा है हर दस दिन में या पंद्रह दिन के अंदर, ऐसे पेशेंट को भी हम mukta shukti bhasma देते हैं। साथ में जिनके पेट के अंदर बहुत ज़्यादा जलन रहती है या जिनके पेट में छाले पड़ गए हैं, तो ये जो गैस्ट्रिक अल्सर या डुडेनल अल्सर होता है या जैसे पेट में खाना खाने के बाद में जैसे मरोड़े आते हैं, जिनको हम इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है, उन कंडीशन के अंदर अगर हम mukta shukti bhasma देते हैं तो ये बढ़े हुए पित्त को न्यूट्रलाइज करती है, क्योंकि एसिड का जो बहुत ज़्यादा सिक्रेशन हो गया है उस एसिड को ये क्या करती है, न्यूट्रलाइज करती है, जिसकी वजह से जो पेट में जो छाले हो रखे हैं उनके अंदर भी आराम मिलता है और धीरे धीरे पूरी तरह से रिकवर हो जाते हैं। साथ में अगर हम बात करें महिलाओं के अंदर, तो जिनको सफ़ेद पानी की दिक्कत रहती है या जिनके पीरियड्स के टाइम पे बहुत ज़्यादा पेन होता है या फिर जिनके जिनके बहुत ज़्यादा पीरियड्स के पेन के साथ साथ में जैसे कि क्रैम्प लाइक पेन होता है या जिनको बार बार पेशाब में जलन रहती है, तो ऐसे पेशेंट को अगर हम mukta shukti bhasma देते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। साथ में जो बात करें जिनके सीने में जलन रहती है या रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस रहता है या फिर जो टीबी के मरीज होते हैं, ऐसे पेशेंट को हम mukta shukti bhasma काम में ले सकते हैं। अगर हम बात करें ये अल्सरेटिव कोलाइटिस या जिनका प्लीहा बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है उनके अंदर भी हम इसको देते हैं, क्योंकि आयुर्वेद के अकॉर्डिंग ये पित्त और कफ शामक होती है। अब इसकी डोज है, इसको हमें कैसा लेना चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इसके अंदर anti inflammatory, anti acid, anti microbial property होती है। साथ ही साथ में एंटी हाइपरटेंसिव भी प्रॉपर्टी होने के कारण ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होती है। जिनके पेट में आफरा आता है, अगर ऐसे पेशेंट को हम mukta shukti bhasma देते हैं तो हमें तुरंत आराम मिलता है।
अगर हम बात करें इसकी डोज की, तो इसकी जो डोज है वो 60 एम जी से लेकर के 125 एम जी तक हम इसको काम में ले सकते हैं। साथ में अगर हम इसकी जो चीज़ों की बात करें तो ये मुक्ता शुक्ति जो भस्म है इसको हम कुछ टाइम के लिए लेते हैं, उसके बाद में इसको लंबे समय तक ना लेकर के कुछ टाइम के लिए इसको बंद कर देना चाहिए, क्योंकि लंबे समय तक लेने से हमें इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। I hope आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.